नोगावा तैसिल में मकर्सक्रानती के पर-पर IMM क्रिकट पर्तियोगीता शुभारम किया गया समासे भी मदन गुपता और विकास सिंगल के द्वारा फीता कट कर पर्तियोगीता का उद्गाटन किया गया अतीतियों के द्वारा मासरस्वती के समक्ष दी परजुलत कर परतियोगिता का शुभारम किया गया परतियोगिता आयोजगों के द्वारा सभी अतीतियों का साफ़ा पहना कर मालियार प्रणवे स्मृति चिंदे कर संबान किया गया समा से भी विकास सिंगल ने खेल को खेल क भावना से खेल लेके लेख खिलाडियों को प्रेरित किया और मोबाइल के दुनिया से हट कर खेल को अपने जिंद्गी का एहम हिस्सा बताया MM किर्केट परतियोगिता के आयोजक राजाराम गुजर ने बताया कि नोगावा नगरपाली का की भूमी पर ही है पहली किर्केट परतियोगिता है परतियोगिता में सिक्सर की बोल द्वारा सभी मैच कराए जाएंगे जिससे खिलाडी भर चड़ कर हिस्सा ले सके इस दोरान नोगावा नगरपाली का चेर्मेन राजीव सैनी, कलूराम सैनी, दाताराम गुजर, गुलाब गुजर, सोनू, लवानिया, विजए सिंग चोहान, महाविर सत्वासिया, धरमविर गुजर, अमरजीश सिंग, राजाराम गुजर, आदी मोजुत रहे आज नोगावा नगरपाली का में MM क्रिक्ट पृतियोगता को आजन किया गया, जिसका उद्धगाटन, सिरीबान, मदंजी गुपता और विकास, कुमार सिंगल के करकमलों से किया गया और मकर सक्रानती के पावन पर-पर बच्चों को उन्होंने बहुत सारे सुझाओ दिये और खेल की भावना से खेलने के लिए उन्होंने पुरेरत किया, और उनकी सहानो भोति के लिए कुछ सान भोति राशी भी दी है, ताकि उनका क्रिक्ट का भषी से उजवल हो सके और साथ ही आज का जो मैच है नोगावा क्रिकेट किलब और चंडिगरबास का मैच हुआ और इसका तोस हमारे नगरपालिका के चेर्मेन राजीव सेनी ने करवाया और नोगावा चंडिगरबास क्रिकेट किलब ने तोस ही नहीं मैच भी जीता है और साथ में राजी उशैनी जी ने बच्चों को खेल की भावना से खेलने के लिए प्रेजित किया और उनको मुबाइल की बढ़ती हुई जिंदिकी से छुटकारा दिलाने के लिए और ये आजन करवाया है ताकि लोगों का उस मुबाइल से पिछा छूट सके और यहां एक फिजीकली अपना वो क्रिकेट में आनद ले सके ताकि उनका कुछ फिजीकल भी कुछ ठीक हो जाए